Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is dewashishawasthi. जैसे मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं, तो देख सकते हैं ये सीरीज है, मैंने ऑलरेडी सीरीज को एक बार किया था, आज मैं इसको वापस इसका, uh, सेकेंड फेज आपके सामने लेके आया हूं, that is most important questions. Okay, changes क्या होंगे इस सीरीज में, याद रखिए 10 क्वेश्चंस रहेंगे, बट मैं 5 करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस रखूंगा और 5 किसी टॉपिक के क्वेश्चन रखूंगा। कहने का मतलब general studies plus current affairs. General studies में मैं आपको बता दूंगा टॉपिक कौन सा है, जैसे आज मैंने टॉपिक लिया polity plus current affairs. Okay, तो 10 क्वेश्चन है, हम ऐसे ही डेली बेसिस में सब्जेक्ट वाइज भी क्वेश्चंस रहते रहेंगे, प्लस करंट अफेयर्स भी इंक्लूडेड रहेंगे। ऐसे मोस्ट important जो क्वेश्चंस हैं उनको हम डील करते जाएंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज। इस लेक्चर्स की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं फिर से बता दूं, हमारे Whatsapp ग्रुप को ज्वाइन करें आप। Whatsapp ग्रुप को अगर आप ज्वाइन करेंगे तो इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी। ओके, Whatsapp ग्रुप ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा Whatsapp नंबर दिया हुआ है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ओके, प्लस एक बार ज़रूर एप्लीकेशन का लिंक मैंने नीचे डाल रखा है, आपको कोर्सेज अगर परचेज करना बहुत अच्छी बात है, नहीं भी करना हो तो एक बार एप्लीकेशन को ज़रूर विजिट करें, आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकते हैं अगर आप UPSC या अदर एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन से क्वेश्चन हैं पॉलिटी के वो क्वेश्चंस और करंट अफेयर्स के जो मैंने आपको अभी इस टॉपिक में बताया है। याद रखिए लेक्चर नंबर 1 है, रेडी रहिएगा आप, ऐसे क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस कराते जाएंगे तो आपको एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। ओके, तो देखिए क्वेश्चन नंबर 1, that is regarding in polity. जैसे मैंने आपको बताया दो स्टेटमेंट दिए गए, आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है कि अगर बिल पेंडिंग है लोकसभा में, ओके रिमेंबर, वो लैप्स हो जाएगा अगर याद रखिएगा प्रोरोगेशन होता है, प्रोरोगेशन होगा तो बिल लैप्स हो जाएगा अगर लोकसभा में है तो। आपको पता होना चाहिए प्रोरोगेशन क्या होता है, डिसॉल्व, जब डिसॉल्व होता है उसे उस टाइम पर बिल का क्या होता है, ये आपको सारी कंडीशंस पता होनी चाहिए। ऑलरेडी क्वेश्चन से फ्रेम किए जा रहे हैं। ओके, सेकंड स्टेटमेंट है कि बिल अगर पेंडिंग है राज्यसभा में, रिमेंबर, और अभी तक लोकसभा में पास नहीं हुआ है, वो लैप्स नहीं होगा अगर लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है तो। रिमेंबर लोकसभा डिसॉल्व हो गई है, बिल अभी राज्यसभा में ही है, लोकसभा में पास नहीं हुआ है, रिमेंबर वो लैप्स नहीं होगा। ऐसा स्टेटमेंट आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। जिसको आता होगा उसे तुरंत मार्क कर लिया होगा। मैंने इसकी ट्रिक भी बताई अपने पॉलिटी के लेक्चर्स में। पॉलिटी के लेक्चर्स भी आपको देखने हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आइए, एप्लीकेशन को विजिट करेंगे, बहुत ईजी क्वेश्चन है, याद रखिएगा। पहला स्टेटमेंट रॉन्ग है, प्रोरोगेशन के टाइम पर ऐसा कुछ नहीं होता है, बिल लैप्स नहीं होते हैं, तो पहला स्टेटमेंट रॉन्ग है। सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल ही करेक्ट है, अगर लोकसभा डिसॉल्व भी हो जाती है बट अगर वो बिल लोकसभा में पास नहीं हुआ, राज्यसभा में पेंडिंग है, तो वो लैप्स नहीं होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है only 2। Which are the conditions, याद रखिएगा जब लोकसभा डिसॉल्व होती है या ऐसी कौन सी कंडीशंस हैं, याद रखिएगा बिल के रिगार्डिंग मैंने यहाँ पर बता रखी हैं कि लोकसभा अगर डिसॉल्व हो जाती है तो बिल के लिए क्या होगा, मैंने सारी कंडीशंस ऑलरेडी पॉलिटी में पढ़ा रखी हैं। तो पहले क्वेश्चन का आंसर that is B है। पीडीएफ मैंने आपको बताया अवेलेबल हो जाएगी। और अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं बन रहा है, थोड़ी सी पॉलिटी वीक हो सकती है आपकी, इसलिए आप एक बार पॉलिटी के लेक्चर्स हमारे एप्लीकेशन में जाकर पॉलिटी सीरीज देखिए तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है ग्राम न्यायालय एक्ट से रिगार्डिंग। मैं बता दूं ग्राम न्यायालय एक्ट जो है 2008 में पार्लियामेंट में पास किया गया था 2009 से ये एक्ट इंप्लीमेंट हो चुका है, तो पता होना चाहिए आपको ये एक्ट पार्लियामेंट में पास हो चुका है 2008 में। ओके, इसके स्टेटमेंट आपको पता होना चाहिए, ग्राम न्यायालय के स्टेटमेंट अगर पता होंगे तो आंसर इजी होगा, क्योंकि करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। इसमें भी दो ऑप्शन दिए गए हैं। पहला, ग्राम न्यायालय सिर्फ हियर करता है सिविल केसेस, क्रिमिनल केसेस, या देखिए can hear only civil cases और क्रिमिनल केसेस को हियर नहीं करता है, फर्स्ट स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट है कि इसमें इट एक्ट, एक्ट जो है, ग्राम न्यायालय एक्ट जो है, मैंने बताया 2008 में पास हुआ था, ये अलाउ करता है लोकल सोशल एक्टिविस्ट जो हैं उनको मीडिएटर या कंसलेटर की तरह वर्क किया जा सकते हैं। ओके, ये आपको पता होना चाहिए मीडिएटर्स क्या होते हैं। ये दो स्टेटमेंट आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है रिगार्डिंग। तो मैंने बता दिया ये एक्ट 2008 में पास हुआ था, तो यस ये सिविल केस और क्रिमिनल केस दोनों को ही सॉल्व कर सकता है, रिमेंबर। तो यहाँ ओनली स्टेटमेंट है, एक्सट्रीम स्टेटमेंट जनरली UPSC में रॉन्ग होते हैं, ये ट्रिक होती है सॉल्व करने की, नहीं भी पता आपको तो आप ये ट्रिक से भी सॉल्व कर सकते हैं, वरना इसका करेक्ट पहला ऑप्शन तो रॉन्ग है, सिविल के साथ साथ क्रिमिनल केसेस को भी ग्राम न्यायालय एक्ट देख सकता है। ओके, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, yes it allow social activist as mediator, याद रखिएगा। तो correct answer only B, remember, तो करेक्ट आंसर ओनली बी है। ओके, चलिए इसके बारे में आप पढ़ भी सकते हैं, ग्राम न्यायालय एक्ट के फीचर्स भी देख सकते हैं, UPSC ऑलरेडी ग्राम न्यायालय एक्ट से क्वेश्चन पूछ चुका है। ओके, सेकंड थर्ड स्टेटमेंट है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। अगर लोकसभा या state असेंबली का इलेक्शन होता है तो जो विनिंग कैंडिडेट है must get at least 50% of the votes polled to be declared elected. तो इलेक्टेड तभी डिक्लेयर होगा जब 50% उसको वोट्स मिले हों। ओके, सेकंड स्टेटमेंट है, और, अ, जितने भी वोट पोल्ड हुए हैं उसका 50% मिला हो, ये मैंने बोला है। ओके, देखते हैं पहला स्टेटमेंट सही है कि नहीं। सेकंड है, according to the provision laid in the constitution of India, Lok Sabha का जो स्पीकर होगा उसको जो मेजॉरिटी पार्टी होगी, अ, स्पीकर की पोस्ट उसके पास आएगी, आएगी, और जो डिप्टी स्पीकर होगा वो अपोजिशन जो होगा उसको डिप्टी स्पीकर की पोस्ट मिलेगी। ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, ऐसा स्टेटमेंट लिखा हुआ है। Which among the following statement is correct, again आपको बताना है। इजी क्वेश्चन है, अगर आपको पता होना चाहिए। पहला स्टेटमेंट तो टोटली रॉन्ग है। First past the post system के बारे में अगर आपने पढ़ा होगा तो याद रखिए जिस कैंडिडेट को भी ज्यादा वोट मिलते हैं वो जीत जाता है, जरूरी नहीं कि 50% वोट मिले उसको। ओके, तो पहला स्टेटमेंट रॉन्ग है। सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है। कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कहीं भी मेंशन नहीं है कि स्पीकर जो होगा मेजॉरिटी पार्टी से होगा, डिप्टी स्पीकर अपोजिशन पार्टी से होगा। कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है, याद रखिएगा। बस ये लिखा है कि ऑफकोर्स जो स्पीकर डिप्टी स्पीकर होंगे वो हाउस के मेंबर होने चाहिए, वही स्पीकर और डिप्टी स्पीकर बन सकते हैं। तो दोनों स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो correct answer neither one not two. Okay, easy question है, बट आप देख सकते हैं ऐसे स्टेटमेंट क्वेश्चन आपके लिए important हो गए एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ, पॉलिटी के रिगार्डिंग क्वेश्चन है। अ, पूछा गया प्रेसिडेंट रूल के रिगार्डिंग कि प्रेसिडेंट रूल जब लगता है तो कौन से कॉन्सिक्वेंसेस नहीं हो सकते। याद रखिए नॉट नेसेसरी, हो नहीं सकते, ये नहीं पूछा, not necessary the consequences of president rule, मतलब प्रेसिडेंट रूल लगा है तो कॉन्सिक्वेंसेस होना जरूरी नहीं है। प्रेसिडेंट रूल आप सबको पता होगा आर्टिकल 356 के अंदर लगाया जाता है। तो तीन स्टेटमेंट है, कौन से कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होंगे, याद रखिएगा। पहला है कि state असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी, ओके। सेकंड है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो state के होंगे वो रिमूव्ड हो जाएँगे। थर्ड जो है लोकल बॉडी डिसॉल्व हो जाएगी। ओके, तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, याद रखिए कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है ये पूछा गया है। तो ऑफकोर्स, अ, Dissolution of local body, local body dissolve नहीं होती है, तो ये तो कॉन्सिक्वेंस नहीं है। थर्ड अगर करेक्ट है तो देख सकते हैं आप, तीन ऑप्शन में आ जाते हैं ए बी डी में। Okay, second statement removal of council of minister in the state, yes ये होता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर रिमूव होते हैं, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया है, तो देखिए करेक्ट आंसर बी हो जाता है, दैट इज, uh, 2 एंड 3, या सॉरी, uh, 2 सही है, ठीक है, नहीं पूछा गया, 2 सही है तो 2 कट करना पड़ेगा, सॉरी 2 कट कर दिया, 1, uh, तो अब ऑप्शन बचा अपना ए और सी, सॉरी ए और सी बचा है, 1 एंड 3 एंड 1 ओनली। तो 1 देख लेते हैं, dissolution of state legislative assembly, तो state असेंबली, लेजिस्लेटिव असेंबली जरूरी नहीं कि डिसॉल्व होगी, हो सकता है सस्पेंड हो जाए, आप ये नहीं कह सकते डिसॉल्व ही होगी, ये कॉन्सिक्वेंस होगा, ऐसा नहीं होगा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, तो याद रखिएगा फर्स्ट और third these are not necessary कि यही कॉन्सिक्वेंसेज हो, याद रखिएगा। तो 1 एंड 3 तो correct answer option number A है, 1 और 3 जरूरी नहीं इसके कॉन्सिक्वेंसेज हों, याद रखिएगा। 2 yes it is a consequence, okay ये तो होता ही है, बट स्टेट असेंबली डिसॉल्व किए गए, सस्पेंड भी हो सकती है, रिमेंबर। तो मैंने लिखा है यहाँ पर प्रेसिडेंट हो सकता है, जरूरी नहीं है कि वो डिसॉल्व ही करे, प्रेसिडेंट आइदर सस्पेंड और डिसॉल्व, रिमेंबर, तो जरूरी नहीं सस्पेंड डिसॉल्व ही करेगा, ओके। चलिए मैं आपको बता दूं हमारे कोर्सेज हैं, प्लीज एक बार एप्लीकेशन को विजिट करें। पॉलिटी के क्वेश्चंस आप देख रहे हैं कैसे इजी क्वेश्चंस मैंने बनाए हुए हैं, पहला लेक्चर है क्योंकि, बट अगर आप पूरी सीरीज देखेंगे तो आपको क्वेश्चंस बहुत ईजिली बन जाएंगे आपके एग्जाम में। पर्सनल गाइडेंस भी आपको मिलेगा, आप हमारे कोर्सेज जो कंप्लीट कोर्स है उसको ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर आपको बहुत सारे एडवांटेज मिलेंगे। कोई डिटेल चाहिए तो आप हमको कॉल भी कर सकते हैं, ओके, नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। चलिए क्वेश्चन फिफ्थ में आते हैं, अगेन पॉलिटी के रिगार्डिंग स्टेटमेंट है, दो स्टेटमेंट दिए गए, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछा गया है। पहला है प्राइवेट मेंबर बिल वो बिल होता है जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट प्रेजेंट करता है, जो कि इलेक्टेड नहीं होता है, वो नॉमिनेटेड होता है। अगर नॉमिनेटेड मेंबर कोई बिल पेश कर रहा है या रख रहा है तो उसको हम प्राइवेट मेंबर बिल कहते हैं, ऐसा स्टेटमेंट 1 कह रहा है। स्टेटमेंट 2 कह रहा है प्राइवेट बिल जो है, अ, पार्लियामेंट में पास किया गया है, अभी देखा है फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में रिसेंटली पास किया गया है, ओके, सेकंड स्टेटमेंट है। तो आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। याद रखिएगा आज तक कोई भी प्राइवेट मेंबर बिल पास नहीं हो पाया प्राइवेट, पार्लियामेंट से, तो रिसेंटली छोड़िए आज तक पास नहीं हुआ है, तो सेकंड स्टेटमेंट तो रॉन्ग है। फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, याद रखिएगा। प्राइवेट मेंबर बिल वो बिल होते हैं जो कि मिनिस्टर नहीं रखता है, याद रखिएगा। अगर मैं मिनिस्टर नहीं हूं और मैंने बिल रखा है, ठीक है, तो that is going to be the private member bill, याद रखिए। ऐसा कुछ नहीं कि नॉमिनेटेड मेंबर रखेगा तो वो प्राइवेट मेंबर बिल होगा, ऐसी कहीं कंडीशन नहीं है, ओके। तो फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, सेकंड भी रॉन्ग है, तो correct answer option number D, that is neither one nor two, both statement are wrong. Remember मैंने आंसर लिख दिया है, पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी, रिमेंबर, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर 6। अब हम आते हैं कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चन। मैंने आपको बताया पॉलिटी और करंट अफेयर्स आज का हमारा टॉपिक है। स्पॉटलाइट इनिशिएटिव, ओके, तो उसके रिगार्डिंग दो ऑप्शंस हैं कि एक ज्वाइंट इनिशिएटिव है यूनाइटेड नेशन और यूरोपियन यूनियन का, ओके। सेकंड स्टेटमेंट है ये जो इनिशिएटिव है स्पॉटलाइट इनिशिएटिव, ये एलिमिनेट करने की बात करता है जितने भी टाइप के वॉलेंस है against womens and girls. So which among the following statement is correct? अगर आपने नहीं पढ़ा है तो रिसेंटली करंट अफेयर्स में न्यूज में है, यस, यूनाइटेड नेशन और यूरोपियन यूनियन का ही ज्वाइंट इनिशिएटिव है और बिल्कुल ही एलिमिनेट करने की बात करता है टिल 2030, रिमेंबर। तो वुमेन और गर्ल्स के अगेंस्ट जो वायलेंस है उसको एलिमिनेट करने की बात करता है 2030 तक। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी है, बोथ 1 एंड 2। ओके, इसके हम जरूर आप पढ़ सकते हैं, मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन भी लिख दिया है। Question number 7, P R A Prana portal के बारे में लिखा हुआ है। प्रणा पोर्टल क्या है? Which among the following statement is correct regarding Prana portal? पहला स्टेटमेंट है इसको लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने। ओके, पहला स्टेटमेंट इसको इस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। ये ट्रैक करेगा progress of national clean air programme. अब which among the following statement is correct? वैसे अगर आपने प्रैक्टिस ऑफ क्वेश्चन की होगी तो जनरली जब कोई मिनिस्ट्री दी जाती है जनरली रॉन्ग होती, जनरली मैं बता रहा हूँ। ओके, पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो पहली मिनिस्ट्री तो मैंने रॉन्ग ही लिखी है। इसका correct answer option number B है, to only second statement correct है। रिमेंबर, अगर मैं इस पोर्टल के बारे में बताऊं तो इसको ministry of environment and forest ने लॉन्च किया है, याद रखिएगा। पहली बात तो ये कि मिनिस्ट्री मैंने रॉन्ग दी थी, एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है, ठीक है। Of course national clean air programme के अंदर लॉन्च किया गया है। और याद रखिएगा ऐसी सिटीज जो कि एम्बिएंट एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड को नहीं अचीव कर पा रही है, अटेन नहीं कर पा रही है, अटेनमेंट नहीं हो रहा है, उनकी हेल्प के लिए ही याद रखिएगा इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है, जहां पर फिजिकल और फाइनेंशियल स्टेटस सिटी का बताया जाएगा कि एक्शन प्लान करने में क्या दिक्कतें आ रही हैं, तो क्या दिक्कतें हो सकती है, उसके लिए सपोर्ट सिस्टम भी ये प्रणा पोर्टल प्रोवाइड करने वाला है। ओके, तो याद रखिए जो सिटीज़ टारगेट्स अचीव नहीं कर पा रही हैं regarding ambient air quality standard, उनके लिए स्पेशली पोर्टल है, रिमेंबर, ठीक है। तो रिमेंबर किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है और of course national clean air programme के अंदर ही ये प्रोग्राम, ये पोर्टल लॉन्च किया गया है। ओके, इसके आप करंट अफेयर्स में और भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है डायरेक्ट क्वेश्चन है, डेमोक्रेसी इंडेक्स कौन पब्लिश करता है? मैंने बताया था इंडेक्स और रिपोर्ट्स important होती हैं, चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कौन पब्लिश करता है। That is very very important, Amnesty International बहुत important है। ओके, इसका करेक्ट है E I U, that is Economist Intelligence Unit. Directly question आएगा, इसको पब्लिश कौन करता है, तो correct answer option number A है। रिमेंबर, ये आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है कोई बात नहीं, अब इसको आप याद कर लीजिए। Question number ninth again important है, बायोफ्यूल्स हमेशा न्यूज़ में रहते हैं, मैंने हर बार एग्जाम में बताया, आप इसको जरूर पढ़ें। जैसे first generation, second generation, third generation, ऐसे करके बायोफ्यूल की जनरेशन है। बायोफ्यूल की पूछा गया है कि एल्गी बायोमास से बायोफ्यूल जो बनाया जाता है उसको कौन से जनरेशन ऑफ बायोफ्यूल कहा जाता है। तो प्लीज़ एक बार पढ़ लें आप, first generation, second generation, third generation क्या है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी है, थर्ड जनरेशन बायोफ्यूल को हम कहते हैं, अगर बायोफ्यूल एल्गी बायोमास से मिलकर बनाया गया हो, रिमेंबर, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पर लिख भी रखा है कि फर्स्ट जनरेशन में आप शुगर केन यूज़ कर रहे हैं, पाल्म ऑयल यूज़ कर रहे हैं, सेकंड जनरेशन में वुड यूज़ कर रहे हैं, वेस्ट यूज़ कर रहे हैं, थर्ड जनरेशन में याद रखिएगा माइक्रो एल्गीज आप यूज़ कर रहे हैं। तो these are important, आपको पता होना चाहिए किस कौन सी जनरेशन में कौन से मटेरियल यूज़ किया जा रहा है फॉर द बायोफ्यूल। important है, एग्जाम में क्वेश्चन बायोफ्यूल से जरूर देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो लास्ट क्वेश्चन आज का इजी क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन के बारे में आपने सुना होगा। स्वच्छ भारत मिशन दो पार्ट में, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण एंड स्वच्छ भारत मिशन अर्बन। ओके, तो मैंने यहाँ पर पूछा है जो रूरल कंपोनेंट जो है, ठीक है, ग्रामीण कंपोनेंट जो है, रूरल कंपोनेंट है, वो किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, कौन इसे इंप्लीमेंट कर रहा है। तो थ्री फोर ऑप्शंस आपको बताना है कि करेक्ट आंसर क्या है। मैं आपका दूं, ग्रामीण और अर्बन अलग-अलग है। जो अर्बन है उसको ministry of housing and urban affair implement कर रही है, तो याद रखिए अर्बन को, बट यहाँ पे रूरल कंपोनेंट का पूछा गया है, तो रूरल कंपोनेंट कौन इंप्लीमेंट कर रहा है पता होगा, स्वच्छ भारत मिशन 2014 में, अ, स्टार्ट किया गया था। Yes, the correct answer option number D, ministry of Jal Shakti. याद रखिएगा, टिपिकल क्वेश्चन है, गलत करने के चांसेस ज्यादा है आपके। ग्रामीण वाला रूरल कंपोनेंट जो है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर है, और प्र-, स-, स्वच्छ भारत मिशन अर्बन कंपोनेंट मैंने अभी आपको बताया ministry of housing and urban affair, दोनों ही important है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं ये, क्योंकि दोनों मिनिस्ट्रीज अलग-अलग हैं, क्वेश्चन आपको ट्रैक किया जा सकता है। ओके, अ, यहाँ पर मेरा जो पहला इनिशिएटिव मैंने स्टार्ट किया है, आई होप आपको इनिशिएटिव पसंद आया होगा, जिसमें हमने एक टॉपिक लिया है, जैसे Polity लिया है, उसके साथ साथ करंट अफेयर्स को ऐड करके कुछ क्वेश्चन फ्रेम किए हैं। ऐसे हम डेली बेसिस में आपको क्वेश्चंस लाते रहेंगे, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी बहुत ईजिली। उसके लिए आप ज़रूर एक बार हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें, जहां पर आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। और एक बार एप्लीकेशन को ज़रूर विजिट कर लें हमारे कोर्सेज के लिए। आपको इंडिविजुअल भी अगर कोई सब्जेक्ट लेना हो तो आप देख सकते हैं, आपके एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एक बार ज़रूर आप हमारे प्री प्लस मेंस के कोर्स का कंटेंट ज़रूर एक बार विजिट करें। कोई डाउट क्वेरी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने व्हाट्सएप नंबर और कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, आप हमें ज़रूर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कोई भी डाउट क्वेरीज के लिए। ओके, इसकी पीडीएफ मैंने आपको बता दी, मिल जाएगी। ऐसे अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहेंगे, डेली बेसिस में क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा आपके कमिंग एग्जाम्स में। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में भी आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.